दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार के 14 जिलों में आज से हीट वेव शुरू, 14 अप्रैल को बूंदा बूंदी का पूर्वानुमान। जी हां, बिहार के 14 जिलों में आज से हीट वेव यानी लू जैसे हालात बनने के आसार हैं। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार आज के दक्षिणी मध्य और दक्षिणी पश्चिमी जिलों में पारा इकतालीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना से मिली जानकारी के मुताबिक दक्षिण बिहार के लोगों को दोपहर में बेवजह घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी गई है। प्रभावित जिलों में पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, बक्सर, लखीसराय, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद और अरवल जिले में सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक गर्म हवा की स्थिति बनी रह सकती है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि 14 अप्रैल से दक्षिण बिहार में आंधी पानी के आसार है। दरअसल हीट वेव की स्थिति के बाद 14 अप्रैल से राज्य के दक्षिणी भाग में पूर्वा हवा बहने की संभावना जताई गई है, जिसके कारण गरजने वाले बादल बनेंगे। साथ ही 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से हवा चलेगी और आंधी के बाद बारिश की स्थिति भी बन सकती है। लॉकडाउन के डर से बिहार वापसी कर रहे मजदूरों के लिए नीतीश सरकार का बड़ा प्लान, रोजगार की चिंता होगी खत्म। जी हाँ, बिहार में कोरोना महामारी का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। मजदूरी कर अपना पेट और परिवार पालने वाले मजदूर कामगार की बिहार वापसी तेजी से हो रही है। लॉकडाउन होने पर प्रदेश में न फंस जाए इस डर से सड़क रेल के जरिए बिहार पहुंच रहे इन मजदूरों को जॉब कार्ड के लिए भटकना नहीं होगा। सरकार दो से तीन दिन में जॉब कार्ड बनाकर देगी। मजदूरों को ग्राम सेवक या मुखिया के पास जाकर मनरेगा में काम करने की इच्छा जतानी होगी। राज्य में रहने वाले या अभी लौटने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए काम कम न पड़े, इसके लिए सरकारी और निजी योजना में काम दिलाया जाएगा। ग्रामीण विकास विभाग अन्य सुविधाएं भी उपलब्ध कराने में भी जुट गया है। पेयजल आपूर्ति में गड़बड़ी अब नहीं होगी बर्दाश्त, इन नंबरों पर करें शिकायत, होगी अविलंब कार्रवाई। जी हाँ, पेयजल आपूर्ति में बाधा होने पर आप nine one double two four double zero triple seven पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा one eight six zero three four double five double five five number पर फ़ोन करके भी सूचना दे सकते हैं। इस बार समय सीमा के भीतर अविलंब कार्रवाई होगी। साथ ही सूचना देने वालों को कार्रवाई के बारे में जानकारी दी जाएगी। यह व्यवस्था राज्य सरकार के पंचायती राज विभाग ने शुरू की है।
बिहार बोर्ड के पास होगी अब अपनी ई लाइब्रेरी, गूगल और यूट्यूब पर सर्च का झंझट होगा खत्म। जी हाँ, बिहार बोर्ड के छात्रों को अब किसी चैप्टर को समझने के लिए यूट्यूब या गूगल पर अध्ययन सामग्री खोजने की जरूरत नहीं होगी। बिहार में अब टेक्स्ट बुक के लिए ई लाइब्रेरी तैयार किया गया है, जिसके बाद अब केवल एक क्लिक करने से सारी किताबें ई लाइब्रेरी में मिल सकेगी। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद और यूनिसेफ द्वारा इस व्यवस्था को तैयार किया गया है, जिसमें बिहार बोर्ड के नौवीं से बारहवीं के सिलेबस के अलावा कक्षा एक से आठवीं तक की सारी किताबें डिजिटल फॉर्मेट में उपलब्ध कराया गया है। कोरोना काल के दौरान छात्रों को घरों में रहकर ही अध्ययन करने की मजबूरी के दौरान अब ई लाइब्रेरी उनके लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। बिहार ने ई लाइब्रेरी तैयार कर एक अनोखा रिकॉर्ड भी अपने नाम किया है। बिहार अब देश का पहला ऐसा राज्य बन चुका है जिसके पास अपने टेक्स्ट बुक के लिए डिजिटल लाइब्रेरी तैयार है। इसमें कक्षा एक से बारहवीं तक की किताबें उपलब्ध है। बड़ी खबर, केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद आज आएंगे पटना, कोरोना टीका उत्सव में होंगे शामिल। जी हां, केंद्रीय मंत्री और पटना साहिब के सांसद रविशंकर प्रसाद आज यानी 13 अप्रैल को पटना पहुंचेंगे। रविशंकर प्रसाद दोपहर तीन बजे पटना के आईजीआईएमएस जाएंगे। यहां कोरोना टीका उत्सव कार्यक्रम में शामिल होकर अपनी बातें रखेंगे। रविशंकर प्रसाद आज ही आठ बजे पटना से दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे। बड़ी खबर, क्या देश में फिर से लगेगा लॉकडाउन? 14 अप्रैल को राज्यपाल संग बैठक करेंगे पीएम मोदी। जी हां, देश में कोरोना वायरस ने एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ली है। प्रतिदिन देश में रिकॉर्ड दर्ज मामले सामने आने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 अप्रैल को राज्यपाल संघ बैठक कर लॉकडाउन लगाने पर विचार करेंगे। यह बैठक बुधवार शाम साढ़े छः बजे होगी। इससे पहले पीएम मोदी ने गुरुवार 8 अप्रैल को सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री के साथ वर्चुअल बैठक की थी। बैठक में देश में कोरोना महामारी की स्थिति की समीक्षा और संक्रमण को फैलने से रोकने की रणनीति पर चर्चा हुई थी। बिहार में उनतीस सौ निन्यानवे नए कोरोना संक्रमित की हुई पहचान, पटना में ग्यारह सौ संतानवे नए पॉजिटिव मिले। जी हां, बिहार में कोरोना जांच अभियान के दौरान पिछले 24 घंटे में उनतीस सौ निन्यानवे नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। राज्य में कोरोना के 636 संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में इलाज के बाद स्वस्थ हो गए हैं, जबकि 6 संक्रमित मरीज के इलाज के दौरान मौत हो गई है। राज्य में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर सत्रह सौ बावन तक पहुंच गई है, जबकि कोरोना संक्रमित के स्वस्थ होने की दर अभी तिरानवे दशमलव अड़तालीस हो गई है। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार राज्य में कोरोना जांच अभियान के दौरान पटना सहित छह जिलों में सौ से अधिक नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। पटना में सर्वाधिक ग्यारह सौ संतानवे नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है, जबकि बेगूसराय में 102, भागलपुर में एक इकसठ, गया में एक सौ चौरासी, मुजफ्फरपुर में एक सौ इकतालीस और समस्तीपुर में एक सौ सोलह नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। मुंगेर प्रतिमा विसर्जन गोलीकांड की जांच के लिए पहुंचेगी पांच सदस्यीय फोरेंसिक टीम। जी हां, मुंगेर दुर्गा प्रतिमा विसर्जन के दौरान हुए गोलीकांड में युवक अनुराग पोद्दार की गोली लगने से मौत के मामले में पटना हाईकोर्ट के निर्देश पर जांच ने एक बार पुनः रफ्तार पकड़ ली है। एक ओर जहां सीआईडी की टीम इस मामले की जांच कर रही है, वहीं दूसरी ओर विधि विज्ञान प्रयोगशाला पटना के पांच सदस्यीय विशेषज्ञों की टीम सोमवार को मुंगेर पहुंची और घटनास्थल पंडित दीनदयाल चौक पर अपने स्तर से निरीक्षण किया और वहां से जांच के लिए आवश्यक चीजें एकत्रित करके अपने साथ ले गई। जबकि घटना के दिन वहां मौजूद रहने वाले कुछ लोगों से भी पूछताछ की गई। मौके पर सीआईडी के डीएसपी प्रमोद कुमार राय मौजूद थे। बड़ी खबर, पटना यूनिवर्सिटी के वीसी और प्रोफेसर कोविड 19 पॉजिटिव मिले, टल सकते हैं एग्जाम। जी हां, बिहार की राजधानी पटना में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। यहां लगातार दूसरे दिन एक हजार से ज्यादा कोविड 19 पेशेंट मिले हैं। इसी बीच पटना यूनिवर्सिटी के कुलपति गिरीश कुमार चौधरी के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद कैंपस में दहशत फैल गई है। पीयू के डीएन सह मीडिया प्रभारी प्रोफेसर एन के झा ने एंटीजन किट की जांच में कुलपति के संक्रमित होने की बात कही है। एक दो दिन में उनकी आरटीपीसीआर की रिपोर्ट भी आ जाएगी। कुलपति के कोरोना संक्रमित होने की सूचना के बाद उधर मगध महिला कॉलेज के दो और पटना साइंस कॉलेज के एक प्रोफेसर ने भी अपनी कोविड 19 जांच करवाई है। घटना के बाद छात्रों को उनकी आने वाली परीक्षाओं और छात्रावास के छात्रों की स्वास्थ्य सुरक्षा पर चिंता हो रही है। उधर पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के उपाध्यक्ष निशांत कुमार ने छात्रों की स्वास्थ्य सुरक्षा को देखते हुए परीक्षा स्थगित करने की भी मांग की है। सीएम नीतीश का अधिकारियों को निर्देश, योजनाओं को मिशन मोड में पूरा करे विभाग। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने निर्देश दिया है कि सभी विभाग निर्धारित लक्ष्यों को पूरा करने के लिए मिशन मोड में काम करें। हम लक्ष्य को किस हद तक प्राप्त कर पाए हैं, बचे हुए कार्य को क्रियान्वित करने में विभाग को कौन सी समस्या आ रही है, इन सब पर नियमित समीक्षा करें ताकि काम समय पर पूरा हो। मुख्यमंत्री ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार विकास मिशन के शासी निकाय की बैठक की और कई निर्देश दिए। पप्पू यादव ने पटना एलसीटी घाट अग्निकांड के पीड़ितों का किया सहायता, 25 पीड़ित परिवार को दिए तीन तीन हजार रुपये। राजधानी पटना के एलसीटी घाट अग्निकांड में तबाह परिवार को जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व सांसद पप्पू यादव सोमवार को आर्थिक मदद की। अग्निकांड में पीड़ित 25 परिवार को पप्पू यादव ने तीन तीन हजार रुपये दिए। उन्होंने कहा कि 25 परिवारों का सब कुछ जलकर राख हो गया था, अभी तक इन लोगों का किसी प्रकार की सहायता नहीं मिली थी। सब कुछ खत्म हो जाने के बाद पीड़ित परिवार भूखे प्यासे और बेघर थे, इसीलिए उन्होंने पार्टी की तरफ से पीड़ितों की सहायता राशि प्रदान की।
बंगाल और असम के बाद आज झारखंड में हुकार भरेंगे तेजस्वी, दो चुनावी जनसभाओं को करेंगे संबोधित। जी हां, बंगाल और असम में चुनाव प्रचार करने के बाद तेजस्वी यादव आज मंगलवार को झारखंड की ओर अपना रुख करेंगे। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव मधुपुर विधानसभा उपचुनाव में दो चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। तेजस्वी की दोनों सभाएं मधुपुर विधानसभा क्षेत्र के बुढ़ई और पथरोल में होने वाली है। महाराष्ट्र से आने वाली ट्रेनों में 50 से अधिक कोरोना पॉजिटिव मिले। जी हां, महाराष्ट्र से बिहार आने वाली ट्रेन में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीज अधिक संख्या में मिल रहे हैं। स्थिति यह है कि सोमवार को पटना जंक्शन और दानापुर आने वाली महाराष्ट्र की ट्रेनों में कुल 50 से अधिक यात्रियों में कोरोना वायरस पहचान की गई है। रात साढ़े बारह बजे लोकमान्य तिलक टर्मिनल से पटना आने वाले ट्रेन कुर्ला पटना एक्सप्रेस में कुल 22 पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। तो वहीं लोकमान्य तिलक टर्मिनल से पाटलिपुत्र जाने वाली ट्रेन के दानापुर स्टेशन पर ही रोककर जांच कराई गई। इसमें कुल तेरह कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इसके अलावा लोकमान्य तिलक टर्मिनल से पटना के रास्ते दरभंगा आने वाले गाड़ी में छह यात्री कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बिहार में बम्पर बहाली, बारहवीं पास युवाओं के लिए निकली जबरदस्त वैकेंसी। जी हां, बिहार में नौकरी पाने के लिए वैकेंसी का इंतजार कर रहे बारहवीं पास युवाओं के लिए एक अच्छी खबर है। बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा बारहवीं पास और स्नातक के लिए बीटीएससी में पाँच सौ चौरासी खाली पदों को भरने के लिए वैकेंसी निकाली गई है। बीटीएससी ने फिशरीज ऑफिसर और एप्थोलिमिक असिस्टेंट के पदों पर भर्ती के लिए योग्य और इच्छुक उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। इच्छुक छात्र बीटीएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर डॉट एन आई सी डॉट इन या B T S C dot Bihar dot N I C dot in पर जाकर 5 मई 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बड़ी खबर, केंद्रीय चयन परिषद की सिपाही बहाली 2019 का अंतिम रिजल्ट जारी कर दिया गया है। इस भर्ती के तहत 11,880 रिक्तियों के विरुद्ध 11,838 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। बिहार पुलिस कांस्टेबल भर्ती में भाग लेने वाले अभ्यर्थी चयन परिषद की वेबसाइट W W dot C S B C dot Bihar dot N I C dot in पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन थे, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर।